नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है वेरी रिसेंटली। ये जो पूरा मुद्दा है ये असल में घूमता है आर्टिलरी गन्स के आसपास। नाउ आर्टिलरी गन्स को लेके जब भी भारत में बात होती है, I think एक चीज़ जो सभी को याद आती है वो है बोफोर्स का कांड। जो बोफोर्स का स्कैंडल हुआ था भारत में नाइनटीन एटीज़ में, उसके बाद से लेके भारत में इस चीज़ को लेके नॉट ओनली हम कहेंगे कि भारत में, बल्कि कहना चाहिए भारत में जितनी भी सरकारें आई वो इस चीज़ को लेके बहुत ही ज़्यादा सतर्क थी। बोफोर्स के कांड के बाद इंडिया ने बाहर से आर्टिलरी गन्स डायरेक्टली प्रोक्योर करने का सिलसिला एक तरीके से बंद कर दिया था, ठीक है। उसके बाद हमने सिलसिला शुरू किया कि हम या तो कंट्रीज़ को भारत में आके बुलाते हैं कि वो भारत में आके बनाएंगे, या फिर हम बोलते हैं कि हम अपनी जो आर्टिलरी गन है वो खुद ही प्रोड्यूस कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे पिछले साल की बात है, that is 2019, ministry of defence ने एक बहुत बड़ा कदम लिया और आर्टिलरी गन्स को प्रोक्योर करने के लिए एक टेंडर फ्लोट कर ही दिया। और अब फाइनली ऐसा लग रहा है कि उस टेंडर के रिजल्ट्स सामने आ जाएंगे और इसमें एक israel की फर्म है जिसको ये टेंडर शायद सौंप दिया जाएगा, जिसको टेंडर का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाएगा और फाइनली वो वाली इजरायली फर्म भारत में आके इन आर्टिलरी गन्स को बनाएगी। तो सबसे पहले तो हम ये पूरी स्टोरी के बारे में बात करेंगे कि किस तरीके से ये वाला टेंडर फ्लोट किया गया, किस तरीके से इजरायली फर्म को किस बेसिस पे इनको, अ, ये ऑलमोस्ट, अ, सौंपा जाएगा। And then we will discuss the very very important topic कि क्या ये हमारे मेक इन इंडिया के प्लान्स को इम्पैक्ट करेगा या नहीं करेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। StudyIQ ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो आप जल्दी से गूगल के प्ले स्टोर पे जाएं और इस ऐप को वहां से डाउनलोड कर लें। अगर आप आने वाले यूपीएससी Prelims की 2021 की तैयारी कर रहे हैं, इस कोर्स को ज़रूर बाय कीजिएगा जिसका नाम है past year prelims discussion course. इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है जो कि आपकी तैयारी को काफ़ी आसान कर सकता है। ऑल राइट, सो बोफोर्स का जो एक्सपीरियंस हुआ था, I am sure हम उसके बारे में डेप्थ में बात नहीं करेंगे, लेकिन I am sure आपको थोड़ा बहुत मालूम होगा कि बोफोर्स का एक्सपीरियंस इतना खराब था कि उस टाइम पे जो हमारे उस समय प्रधानमंत्री थे उनको भी इम्प्लीकेट किया गया और हमारे मंत्रिमंडल के भी कई सारे लोग उसमें इम्प्लीकेट हो चुके थे। इनफैक्ट not only Bharat के बल्कि जिस कंट्री के साथ यानी कि स्वीडन के साथ जिसमें हमारी डील चल रही थी वहां पर भी ये स्कैम काफ़ी सारे लोगों को इम्प्लीकेट करके बैठ चुका था, जिसके चलते ये पूरा का पूरा scam was one of the most infamous scam जो कि हमारी भारत सरकार ने देखा विज़-अ-वी डिफेंस सेक्टर। लेकिन एट द सेम टाइम इस चीज़ को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं कि 1999 का जो कारगिल वॉर हुआ उसमें जो भारत को सबसे बेहतर एज मिली वो बेसिकली मिलती ही आर्टिलरी गन्स की वजह से है। आर्टिलरी गन्स कुछ इस तरीके से होती हैं जो कि या तो किसी तरह के माउंटेड प्लेटफॉर्म पे लगी हों, ठीक है, या फिर किसी टैंक पे लगी हों, इनको कहा जाता है आर्टिलरी गन्स।
ये जो स्कैम था नाइनटीन एटीज़ वाला, ये बेसिकली संबंध रखता था हॉबिट्स 77 के साथ, ठीक है। इसको बनाने वाली कंपनी का नाम था बोफोर्स, जो कि एक स्वीडन बेस्ड कंपनी थी। नाउ ये एक बहुत ही बड़ा डिलेमा था कि एक तो हमें इनकी ज़रूरत भी है, क्योंकि अगर मान लीजिए जंग हो जाती है तो ये हमें काफ़ी बड़ी एडवांटेज देते हैं, बट एक तरफ सरकारें सतर्क भी थी कि अगर हम कहीं ऐसा कुछ, अ, कुछ ऐसा प्रोक्योरमेंट का कुछ सीन करते हैं तो शायद कहीं इस चीज़ में कुछ और ना हो जाए, कुछ करप्शन ना हो जाए, कुछ स्कैम ना हो जाए, ठीक है। इस चीज़ को बढ़ाते बढ़ाते कई टाइम, बहुत टाइम निकल गया और फाइनली 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने टेंडर्स को फ्लोट करना शुरू कर दिया कि जी अब हम तैयार हैं और अब हम आर्टिलरी गन्स को बाहर से प्रोक्योर करने में इंटरेस्टेड हैं। इस टाइम पे जो दो प्लेयर्स थे वो सामने आते हैं। एक प्लेयर था आपका israel का, जिसका नाम है एल्बिट सिस्टम्स, काफ़ी बड़ी कंपनी है, israel में भी ये फंक्शन करती है और यूएस के स्टॉक एक्सचेंज में भी ये लिस्टेड है। उसके बाद एक और कंपनी है जिसका नाम है नेक्स्टर, ये फ्रांस बेस्ड कंपनी है, इसको फ्रांस की सरकार ही ओन करती है, ठीक है। अब इन दोनों ने अपनी अपनी कोटेशंस यहाँ पे इंडियन गवर्नमेंट को सौंप दी, लेकिन उस टाइम पर भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक छोटा सा आइडिया दिया था कि यहाँ पर जो लोवेस्ट क्वालिफाइड बिडर है वो शायद एल्बिट ही है, क्योंकि एल्बिट की जो एथॉस की गन है, जो कि इनकी आर्टिलरी गन है, वो काफ़ी ज़्यादा सस्ती पड़ रही है। इसके चलते हम शायद एल्बिट को ही यहाँ पे ये वाला टेंडर सौंपने वाले हैं, ठीक है। अब फाइनली, अब की बात है, यानी कि जस्ट कल परसों की बात है, जब ये चीज़ सामने आती है कि अब ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ऑलमोस्ट शायद पक्का कर लिया है कि वो एल्बिट को, अ, ये ऑफर देने वाले हैं। लेकिन इसी दौरान एल्बिट ने अपने ऑफर को और स्वीटन करने के लिए, ये श्योर करने के लिए कि ये ऑफर हमें ही मिलेगा, ये टेंडर हमें ही मिलेगा, उन्होंने हमारे जो रक्षा मंत्री हैं, डिफेंस मिनिस्टर जो हैं राजनाथ सिंह जी, उनको एक लेटर लिखा है और उनको इस लेटर में उन्होंने कई सारी चीज़ें बोली हैं। उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा है कि हम आपको 1580 आर्टिलरी गन्स देने वाले हैं, जो कि एल्बिट सिस्टम आपको बना के देगा, ठीक है। साथ में हम जो है आपका जो आर्टिलरी गन है, इस आर्टिलरी गन का 70% ऑफ द हिस्सा हम इसको india में ही बनाएंगे, ठीक है। सो फॉर एग्जांपल एक गन में मान लीजिए 100 कंपोनेंट लगते हैं, तो हम जो 100 कंपोनेंट्स हैं उसमें 70 कंपोनेंट्स जो हैं उनको हम india में ही बनाएंगे। ये चीज़ हमारे रक्षा मंत्री को काफ़ी ल्योर कर रही है। क्यों? ऑब्वियसली जो रिसेंटली हमने डिफेंस एक्विजिशन का प्रोटोकॉल लॉन्च किया था, जो डिफेंस एक्विजिशन का हमारा पूरा का पूरा प्रोसीजर था, उसके तहत जो नई शर्तें लगाई गई थी वो ये थी कि अगर कोई बाहर की कंपनी भारत में आके 50% भी बनाती है तो हम उसको मेक इन india के लिए एक्सेप्ट करने को तैयार हैं। एल्बिट सिस्टम बोल रही है कि हम 70% बनाएंगे, तो ये वो पहला पॉइंट है जहां पे एल्बिट india को ल्योर करने की कोशिश कर रही है। सेकेंडली, इसमें क्या हुआ कि इसमें इन्होंने ये कहा कि हम जो 1580 गन्स हैं उसमें से जो पहली 400 गन्स हैं वो तो हम आपको अपने आप से बना के देंगे, उसमें हमारी तरफ से कोई इंडिजिनस रिक्वायरमेंट होती भी नहीं है, तो इस चीज़ में वो सही है। और इन्होंने ये कहा कि जो बची हुई 1180 गन्स हैं उसको हम ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी कर देंगे to the ordnance factory board, जिस चीज़ को लेके अगेन हम लोग काफ़ी खुश हुए कि अगर वो टीओटी कर देंगे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को तो वहां से, अ, इंडिया जो है वो उन गन्स को अपने घर पे ही मैन्युफैक्चर कर पाएगा। यहां पर जो एग्जैक्ट लेटर था एल्बिट के वीपी यहूदा वेरेड का, वो आप यहां पे देख सकते हैं। We will take the required actions to brand the Ethos as an Indian towed gun system fully manufactured in India. Elbit is also committed to use its global supply chains for export of the fully indigenous Ethos gun. ये वाले पॉइंट को ध्यान से देखिए। पहला पॉइंट तो मैं आपको समझा चुका हूं कि ये इंडिया में आके मैन्युफैक्चर करना चाहते हैं और उस पर्टिकुलर गन जो इनकी गन का नाम है वो है एथोस, इस गन को हम कंप्लीटली इंडिया में मैन्युफैक्चर करेंगे। सेकंड पॉइंट इज, वो ये कह रहे हैं कि हम इंडिया में मैन्युफैक्चर करेंगे और साथ ही में हम अपनी सप्लाई चेन्स का इस्तेमाल करके इंडिया से इस गन का एक्सपोर्ट भी करेंगे। सो यहाँ पर इन्होंने ये भी कहा है कि once production of the Indian army's next 1180 gun shifts to the OFB, Elbit and the Kalyani group. So ये अपनी जो टम-, अ, कंप्लीटली टीओटी है वो करने वाले हैं कल्याणी ग्रुप को, उनके साथ मिलकर के ये कंटिन्यू करते रहेंगे एथॉस को बिल्ड करना for the global market. So दो बड़े फायदे, सबसे पहला कि ये भारत को, अ, जो है 70% ऑफ दी, अ, गन इंडिया में बनाएंगे। सेकेंडली भारत में बनाने के बाद ये इसको ग्लोबल मार्केट में भी बेचेंगे। सो वहां से भारत को काफी सारा फॉरेक्स रिजर्व भी मिल सकता है। ये दूसरा फायदा। अब क्या हुआ, ये दो फायदों को लेके ऑब्वियसली हमारे डिफेंस मिनिस्टर काफी ज्यादा इस चीज से प्रभावित हुए, उनको लगा कि हाँ ये काफी अच्छा ऑफर है। अब क्या एक और चीज, आप इस चीज को एक बार किनारे किनारे रख दीजिए और एक और चीज को समझिए। मैंने आपको शुरुआत में कहा था कि बहुत सारी सरकारें थीं जो कि आर्टिलरी गन को बनाने में इंटरेस्टेड, बाहर से प्रोक्योर करने में इंटरेस्टेड नहीं थी। इसके चलते हमने आर्टिलरी गन्स का एक घर पे ही अपना इंडिजनाइजेशन प्लान शुरू कर दिया था। हमने 2012 में DRDO ने, हमारे DRDO ने अपने ऊपर जिम्मेदारी ली कि हम एक नया आर्टिलरी गन सिस्टम भारत में ही बनाने वाले हैं। 2012 में इन्होंने बनाना शुरू किया और 2016 में इन्होंने एक गन तैयार कर ली थी जिसका नाम था ATAGS। इस ATAGS सिस्टम को 2016 में जब फायर किया गया तो ये सक्सेसफुल था, लेकिन उसके बाद अब 4 साल हो चुके हैं, आप देख सकते हैं नवंबर 13 2020 की न्यूज़ है। 4 साल तक 16 से लेके 20 तक इस गन में काफ़ी सारी दिक्कतें आ रही थी, लेकिन फाइनली अब जो ये गन है आफ्टर ऑल these hiccups ये रेडी टू फायर अगेन हो चुकी थी। ठीक है, इस चीज़ का जो प्रोडक्शन था ये DRDO कर रही थी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल में विद भारत फोर्ज और टाटा ग्रुप। भारत फोर्ज की जो कंपनी है ये असल में कल्याणी ग्रुप की ही एक सब्सिडरी कंपनी है जो कि पुणे में काम करती है। नाउ और ATAGS जो हमने अपने घर में बनाई थी ये काफ़ी बढ़िया भी बनी, आर्मी को काफ़ी अच्छी भी लगी। एक तो इसको बनाने में मात्र चार साल लगे, ठीक है, एंड सेकेंडली इसमें जो आर्मी की एक्सपेक्टेशन थी उसको भी इसने एक्सीड किया। लेकिन इसकी कॉस्ट को ध्यान से देखिए, इसकी जो एक गन की कॉस्ट पड़ती है वो पड़ती है 20 करोड़। अगर हम इस अपने वाली गन को भारत में बना रहे हैं जिसका नाम है ATAGS, तो इसको बनाने में 20 करोड़ लग जाते हैं। अब आप दो चीजों को ध्यान से देखिए, एल्बिट सिस्टम की जो आर्टिलरी गन थी वो किस तरीके से भारत को ल्योर करने की कोशिश कर रही थी कि हम 70% आपके घर में बनाएंगे और हम वहां से एक्सपोर्ट भी करेंगे। अब एक और चीज से वो ल्योर करने की कोशिश कर रहे हैं, एल्बिट का जो गन का प्राइस है, इन्होंने इन्होंने गन का प्राइस कोट किया है मात्र 10.7 करोड़ पे, और हमारा जो ATAGS गन का प्राइस है, I have just told you कि ये अप्रॉक्सीमेटली 20 करोड़ के आसपास है। सो एथॉस ने अपने आप को नेक्स्टर से तो जिता ही लिया, क्योंकि नेक्स्टर की जो गन का प्राइस था ये अप्रॉक्सीमेटली 17.3 करोड़ का पर पीस था, लेकिन एथॉस का ATAGS के संदर्भ में प्राइस ऑलमोस्ट हाफ है, क्योंकि ATAGS का प्राइस 20 करोड़ है। अब यहां पर ये तीसरा रीजन बन चुका था कि एथॉस गन को ही टेंडर दिया जाएगा और ये ऑलमोस्ट श्योर हो चुका है, राइट। सो इसी के चलते MOD ने यहाँ पे अभी भी अपने दरवाजे खुले रखे हैं कि वो एथॉस को import करने वाले हैं और लेकिन साथ में वो DRDO की जो ATAGS की ट्रायल्स को कंटिन्यू करने वाले हैं। अब यहाँ तक तो कहानी ठीक है और यहाँ तक it sounds very very logical कि भारत एथॉस को एक्वायर कर लेगा और नेक्स्टर को छोड़ देगा। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें, चार पांच महीने पहले की बात है, हमने आत्मनिर्भर भारत के चलते स्पेशली हमारे रक्षा मंत्रालय ने 101 डिफेंस आइटम्स को import एम्बार्गो के तहत लगा दिया था। इसमें हमने ये भी कहा था कि हम आगे जाके इस लिस्ट को और एक्सपैंड करने वाले हैं और जितना हो सकेगा हम इन चीज़ों को अपने ही घर पे बनाएंगे, हम इन चीज़ों को डायरेक्टली बाहर से प्रोक्योर नहीं करेंगे। और इनफैक्ट अगर आप देखें, इसके चलते भारत ने कई सारी गन्स को भारत में बनाने की कोशिश भी करी है। इसमें जो हमारी Indo Russia rifles private limited बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है जो कि अमेठी में सेटअप किया गया है, जिसमें इंडिया और रशिया मिलकर के AK two zero three के वेरिएंट्स बना रहे हैं ऑफ द कलाश्निकोव फैमिली. और साथ में जो हमने हजीरा में गन फैक्ट्री शुरू की है वो भी हमारी इंडिया की फायर पावर में काफ़ी ज़्यादा बढ़ोतरी करती है। हजीरा वाली जो गन फैक्ट्री है इसमें भी हम एक आर्टिलरी गन ही बना रहे हैं, के नाइन वज्रा, ठीक है। सो एक तरफ तो हम ये सब चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ सवाल ये आता है कि जब MOD ने एथॉस को प्रोक्योर करने की बात की है तो क्या आपको नहीं लगता कि इसमें ATAGS के ऊपर भारी नुकसान हो सकता है? इंडिया पिछले आठ साल से ATAGS में इन्वेस्ट कर रही है, ठीक है, लेकिन उसकी प्राइसिंग काफ़ी ज़्यादा है। So what do you think, यहाँ पे डोंट यू थिंक कि जो ATAGS का हमारा प्रोक्योरमेंट है वो इंपैक्ट होगा? नाउ केवल इन इजरायली गन्स को प्रोक्योर करने के लिए नवंबर 30 की अगेन आप इस न्यूज़ को ध्यान से देखेंगे तो हमारी एमओडी ने जो एम्बार्गो लगाया हुआ था उस एम्बार्गो को कुछ टाइम के लिए रिलैक्स कर दिया, क्योंकि हमको लगा कि हमें ये इजरायली गन्स को प्रोक्योर करना है, तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, हम इनको प्रोक्योर करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि एम्बार्गो को हम फिर से लगा देंगे। तो ये जो एम्बार्गो असल में 2020 31 दिसंबर को खत्म होने वाला था, अब ये एम्बार्गो 31 दिसंबर 2021 को खत्म होगा। तो ये चीज भी वहां पे एक्सटेंड हो चुकी थी। Now MOD, which had earlier embargoed the import of all 155 mm caliber towed artillery guns from December 31, 2020, reversed course. इन्होंने कहा कि हम कोई बात नहीं, इजरायली गन्स को एक्वायर कर लेंगे, उसके बाद हम इस एम्बार्गो को दोबारा से लगा देंगे। नाउ पहला कंसर्न जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि, और ये एमओडी के कई सारे सोर्सेज से भी हमें सुनने को मिला है कि जो लो कॉस्ट ऑफ एथॉस है, this might render the procurement of the indigenous ATAGS problematic later. बिल्कुल बिल्कुल सही कंसर्न भी है, because ATAGS हमने घर पे बनाई है, पर लेकिन क्योंकि महंगी बनी है और क्योंकि एथॉस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सस्ती मिल रही है, तो इसकी प्रोक्योरमेंट का क्या होगा आगे जाके। ATAGS जैसे भारी प्रोजेक्ट को हो सकता है इंडिया को कंप्लीटली बंद करना पड़े और अब तक जो भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हुई है वो ऑलमोस्ट शायद वेस्ट भी हो सकती है। आप क्या सोचते हैं, आप हमें बताएंगे कमेंट सेक्शन में। क्या आपको लगता है कि ATAGS की प्रोक्योरमेंट पे इंपैक्ट आएगा? और आपको एक और सवाल पूछना चाहूंगा, क्या आपको लगता है कि एथॉस हमारे मेक इन इंडिया प्लान्स के खिलाफ है? इवन दो एथॉस इजरायली है, लेकिन एथॉस बना तो इंडिया में ही आके रहे हैं और 70% की हमारी जो रूल बुक्स के हिसाब से जो रिक्वायरमेंट है उसको भी पूरा कर रहे हैं। आप क्या सोचते हैं हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करता हूं। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.